Hello everyone, welcome back to another video. I hope सब कुछ बढ़िया चल रहा हो आप सबकी ज़िंदगी में। आज आपके सामने खड़ा है भाई most value for money Ertiga का वेरिएंट, और ना ये वाला वेरिएंट सबसे ज़्यादा बिकता है क्योंकि भाई ये है सीएनजी, ऊपर से ये है वीएक्सआई, यानी कि जो सीएनजी है ना उसमें आपको जो मतलब सबसे सस्ता मिलेगा, सबसे सस्ती क्या बोल रहा हूँ मैं, मतलब कि भाई सीएनजी में जो सबसे सस्ती कार आपको ertiga में मिलेगी ना वो है वीएक्सआई। वैसे ना दो वेरिएंट में आती है, जेड एक्स आई भी आती है और वीएक्सआई भी आती है, बट येस ये भाई सबसे ज़्यादा बिकती है, चाहे वो प्राइवेट की बात करें या फिर कमर्शियल की बात करें। अक्सर टैक्सीज वगैरह में भी हमें यही देखने को मिलती है। और वाइट कलर ज़्यादा बिकता है, मतलब कि एक और कलर है जैसे ब्राउनिश था नहीं खड़ा ब्रेजा का, ये भी मैंने अभी देखा था, वो भी बढ़िया लग रहा था, बट वाइट यार सदाबहार कलर है, वो वाली बातचीत आ जाती है। तो सबसे पहले ना भाई इंजन की बात कर लेते हैं। इसमें ना आपको 1500 सीसी का इंजन मिलता है, ये लो जी, फोर सिलेंडर इंजन है जो आपको पेट्रोल में तो अराउंड 101 BHP with 137 NM of torque provide करता है, बट सीएनजी में ना ये बीएचपी गिर जाती है भाई 86 के अराउंड एंड टॉर्क गिर जाती है आपकी अराउंड 122 के अराउंड। तो कहीं ना कहीं देखो सीएनजी में ना माइलेज तो कम है, बट जो बढ़िया चीज़ है भाई, बंद हुआ नहीं क्या ये, हो जा भाई बंद। हाँ जी, तो मैं आपको बता रहा था जो बढ़िया चीज़ है सीएनजी में ना ये आपकी पर केजी 26 किलोमीटर चल जाती है, मतलब बहुत होता है यार 26। और इसी कारण भाई टैक्सी में ये बहुत ही ज़्यादा चलती है। अभी रिसेंटली ना मेरी एक टैक्सी ड्राइवर से भी बात हो रही थी, वो कहते हैं कि भाई सात सौ रुपये में ना इसका सीएनजी टैंक फुल हो जाता है एंड अराउंड दो सौ ढाई सौ किलोमीटर ना ये चल जाती है। और सीएनजी टैंक की बात करूँ ना, इधर है भाई इसका सीएनजी टैंक। और यार बूट स्पेस तो चलो बचता नहीं है, बट क्या कर सकते हैं, अगर आपको कुछ पाना है कुछ खोना भी आपको पड़ता ही है। बट एनीवे एक बार इसे भी हम बंद कर देते हैं, बाद में बूट वगैरह की बात करेंगे। बट जो सबसे बढ़िया चीज़ है भाई,
अराउंड 12 लाख में आपको मिल रही है भाई सताईस सौ चालीस एम एम व्हील बेस वाली कार, जो कि कितनी लाजवाब चीज़ है।
मतलब इनोवा को अच्छा कंपटीशन देती है। प्राइस पॉइंट देख लो भाई, I know Innova का कोई तोड़ नहीं है, बट स्टिल अराउंड 10.74 ये एक्स शोरूम आपको पड़ती है और स्टेट टू स्टेट वेरी करता है। तो मोटा मोटा यार अंडर ट्वेल्व लैक्स आपको इतनी ज़बरदस्त कार मिल रही है। और जो टैक्सी ड्राइवर है मेरे भाई बंधु, उन्हें तो पता ही है कितना कमा के देती है। बट एनीवे लुक्स की बात करते हैं, इधर आपको सुजुकी का लोगो मिल जाता है। एंड ग्रिल की बात करूँ ना, अच्छा खासा क्रोम ट्रीटमेंट आपको ग्रिल में मिल जाता है। एंड हेडलाइट यूनिट्स की बात करें, प्रोजेक्टर बेस आपको लो भी मिल जाती है जो कि हेलोजन है, एंड ये हाई भी में ये भी भाई हेलोजन ही है। इंडिकेटर्स भी आपको हेलोजन ही मिलते हैं, नीचे कोई फॉगलाइट वगैरह नहीं मिलती है। एंड ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूँ, अराउंड 180 एम एम की ना इसकी ग्राउंड क्लियरेंस रहती है। बाकी तो भाई ऑब्वियस बात है, फ्रंट व्हील ड्राइव कार है, क्रिस्टा की जरा रियर व्हील ये नहीं है। साइड में आ जाते हैं, कोई क्लैडिंग वगैरह आपको ऐसा नहीं मिलेगी। ओवरवीएम की बात करूँ ना, इधर आपको इंडिकेटर मिल जाएगा। एल एक्स आई भी भाई इसमें एक वेरिएंट है, वो केवल पेट्रोल में आता है, बट यार वो ज़्यादा हमें ना रोड्स पे देखने को नहीं मिलता है, ज़्यादातर बंदे वी एक्स आई पर ही जाते हैं। बाकी सी एन जी की इधर आपको बैजिंग मिल जाती है, इधर भी पीछे भी चोंच वाले इसका भाई एंटीना है, कोई रूफ रेल्स वगैरह नहीं है ऐसा सच। तो देखो एसयूवी में तो आती नहीं है, एमपीवी में आती है। और ये देखो भाई इस कलर की मैं बात कर रहा था, इधर खड़ा है छुप के, मैं वही ढूंढ रहा था इसे कहाँ है कहाँ नहीं, बट कहीं ना कहीं भाई वाइट is white, मतलब कि बढ़िया लगती है कार वाइट में।
एंड कोई क्रोम ट्रीटमेंट वगैरह आपको देखने को नहीं मिलता है। बॉडी कलर ही Door handle आपको देखने को मिलते हैं। इधर से आप इसमें पेट्रोल भी डाल सकते हैं। अराउंड सिक्सटी लीटर्स की ना इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी रहती है। एंड ऊपर आप देख लो भाई, ऐसा कुछ स्पॉइलर नहीं है। ऊपर से ना मतलब कि थोड़ी नेक नेक सी कार लगती है। अगर इसमें रूफ रेल्स वगैरह लग जाए ना तो एक इनहेंस सी लुक आ जाएगी। बट नेवरदलेस आ जाते हैं हम रियर में। बढ़िया लुक लगती है भाई रियर से भी। मतलब कि ये ऐसी कार है, कहीं से ना भद्दी नहीं लगती ऐसा मुझे तो पर्सनली। एक इससे ना जो पुराने वाली थी वो थोड़ी हैवी हैवी ज़्यादा लगती थी। बट एनीवे ऐसी कुछ है इसकी टेल लाइट, ये भाई नहीं जलता है। सारा कुछ ही भाई इसमें आपको हेलोजन बेस मिलता है। एक दो तीन चार रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाएंगे, बट कोई रिवर्स कैमरा आपको देखने को नहीं मिलेगा। सुजुकी का लोगो, ertiga की बैजिंग एंड ये लो जी, जैसे मैंने आपको बताया बूट स्पेस एज सच नहीं बचता है, बट जो अच्छी बात है फिफ्टी फिफ्टी ना स्प्लिट हो जाते हैं, तो इसे डाउन करके आप अपना बूट स्पेस भी इंक्रीज कर सकते हैं अगर केवल बंदे सेकंड रो में बैठ रहे हैं। सेकंड रो में आपको सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट का ऑप्शन मिल जाता है। बाकी तो ठीक है यार, एसी वेंट्स उधर हैं। चलो अभी अंदर चलते हैं सेकंड रो में, फिर बात करेंगे। थर्ड रो में तो मेरे जैसे का जाना भाई मुश्किल ही है, बच्चे बैठ जाते हैं वही बड़ी बात है। मैं ये नहीं कहूँगा कि अनकंफर्टेबल रहती है थर्ड रो, भाई कंफर्टेबल रहती है, तभी तो टैक्सी वगैरह में चलती है ये। एंड हेलोजन आपको पार्किंग लाइट मिलती है, इसे मैंने करा बंद। कोई रियर डिफोगर रियर वाइपर आपको इस वेरिएंट में नहीं देखने को मिलता है। हाई माउंट स्टॉप लैम्प इधर आपको मिल जाएगा। बाकी तो सेकंड रो की बात करूं, इधर तो सामान है, उधर से चलते हैं दोस्तों सेकंड रो में। कंफर्ट वगैरह में यार इसका कोई मुकाबला है नहीं, मतलब कि जिस प्राइस रेंज में आ रही है ना बहुत ही कंफर्टेबल कार है। डोर ट्रिम की बात करूं, मतलब कि जो सेकंड रो का डोर ट्रिम है, बोतल होल्डर कुछ स्पेस वगैरह आपको मिल जाएगी। रियर एसी वेंट्स आपको ऊपर मिलते हैं, ब्लोअर कंट्रोल आपको इधर मिलेगा। एंड जो अच्छी बात है सेंटर आर्मरेस्ट भी मिल रही है, सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट का ऑप्शन है। पीछे भी दोनों एडजस्टेबल हेडरेस्ट हैं, इधर भी दोनों एडजस्टेबल हेडरेस्ट हैं, जो कि बढ़िया बात है। बस सेंटर आर्मरेस्ट आपको नहीं मिलता है, बाकी नीचे हम्प भी नहीं है, तो इजीली ना इधर भाई तीन बंदे बैठ जाते हैं। और थाई सपोर्ट भी अच्छा खासा है, लेग रूम में भी कोई दिक्कत नहीं आती है भाई। और हेड रूम तो आपको पता है कोई कूपे शूपे लुक ये है ही नहीं, सनरूफ वगैरह इसमें आती नहीं है, कोई दिक्कत वाली बातचीत भाई नहीं आती है। तो यस, अब हम चलते हैं भाई आगे, देखें इसमें फीचर्स वगैरह क्या दे रही है मारुति सुजुकी इस टाइम में। और इसका तो यार कोई फेस लिफ्ट जनरेशन चेंज की तो बात भी नहीं हो रही है अभी तक। बट एनीवे कार को एक बार मैं करता हूँ स्टार्ट। ये लो जी, स्टार्ट हो चुकी है। अभी तो कार ठंडी है, बट जो एक चीज मुझे बढ़िया लगी ना भाई, अब देखो जैसे ये नई वाली स्विफ्ट है, डिजायर है, इनका जो VXI variant है उसमें MID कितनी बेकार आती है, इसमें कम से कम कलर वाली MID तो आती है जो कि आप अपनी इधर से कंट्रोल कर सकते हैं। I know ये टॉप वेरिएंट्स में आती है उनके, बट स्टिल भाई ये VXI है और ये पूरी CNG वगैरह की भी ना इन्फॉर्मेशन दे देता है। एंड अगर केवल आप ये पेट्रोल में लोगे ना, मतलब कि सुजुकी की ertiga, तो आपको हाइब्रिड का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब कि स्मार्ट हाइब्रिड जैसे ब्रेजा में आती है ना, बैटरी सीट के नीचे वो वाली चीज मिल जाती है। प्योर हाइब्रिड नहीं भाई, स्मार्ट हाइब्रिड। बाकी तो इधर से आप भाई अपना फ्यूल चेंज कर सकते हैं, CNG to petrol, petrol to CNG। Traction off का बटन आपको इधर मिल जाता है, बीम आप इधर से एडजस्ट करेंगे। एंड इधर देख लो वार्निंग्स वगैरह भी लिखी गई हैं, पढ़ लेना भाई पॉज वगैरह करके। बाकी ओवरवीएम आप इधर से एडजस्ट कर सकते हैं, फोल्ड कर सकते हैं। पावर विंडोज के बटन आपको इधर मिल जाएंगे। एंड स्टीयरिंग व्हील एडजस्टमेंट की मैं बात करूं, ये है टिल्ट और टेलीस्कोपिक ये भाई नहीं है। Infotainment Screen मतलब कि स्टीरियो वगैरह आप इधर से कंट्रोल करेंगे। कॉल पिक कट ब्लूटूथ का आपको इधर बटन मिल जाएगा एंड ये लो जी, ये है भाई सिस्टम इसमें मतलब कि कोई टच वगैरह नहीं है। हैप्टिक टच इसे मेरे ख्याल से बोलते हैं, वो वाला सिस्टम इसमें आपको मिल जाता है। बट ठीक है यार, बढ़िया है मतलब कि कोई कंप्लेंट्स वाली चीज है नहीं जिस प्राइस पॉइंट पे आ रही है ना। एंड हाँ भाई टेकोमीटर की बात करूँ, आठ तक मार्किंग है, 220 तक स्पीडोमीटर। सीएनजी में आ रही है 120 130 तक ही लगती होगी जो मुझे लगता है। पेट्रोल में फिर भी डेढ़ सौ चल जाती होगी ये। बट येस मैनुअल एसी आपको मिलता है, हैजार्ड लाइट का स्विच आपको मिल जाता है। जो ये वाला ट्रीटमेंट है ना एसी वेंट्स का, ये देखो ये भाई बहुत ही बढ़िया पर्सनली मुझे तो लगता है। ग्लव बॉक्स की बात करूँ, ऐसा कुछ है glove box, cool glove box इसमें आपको नहीं मिलता है। नीचे आपको बारह वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है, ऑक्स का सॉकेट भी भाई अभी तक मिल रहा है, और इधर यूएसबी सॉकेट मिल जाता है। एंड जो अच्छी बात है भाई, इधर जैसे ना आपको कप होल्डर मिल जाते हैं, फिर बोतल होल्डर, कुछ भी कहना है, ब्लोअर वगैरह आप ऑन कर सकते हैं, आपकी कोल्ड ड्रिंक वगैरह बियर वगैरह ठंडी हो जाएगी। बाकी तो भाई फाइव स्पीड मैनुअल है, ऑटोमेटिक में भाई सीएनजी अभी बस टाटा दे रही है, कोई रिवर्स कैमरा ऑब्वियस बात है भाई नहीं आपको मिलेगा। मैनुअल हैंड ब्रेक, कोई सेंटर आर्मरेस्ट नहीं है। इधर भी आपको बारह वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है। एंड सीट्स वगैरह की बात करूँ ना, फैब्रिक सीट्स ही आपको मिलती हैं, लेदराइज सीट्स ये वो चीज़ें नहीं मिलेंगी। बट यार सीट्स का कंफर्ट वगैरह ना मुझे मतलब कि फर्स्ट इंप्रेशन बताऊँ ना, बढ़िया लग रहा है। बस एक ड्रॉबैक यार मुझे जो लगा ना, इसमें आपको हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन नहीं मिलता है, ऐसे ही आपको बैठना पड़ेगा। मतलब जिसकी हाइट छोटी है उसके लिए दिक्कत आ सकती है अगर उसे कमांडिंग पोजीशन, मतलब समझ रहे हो ना कमांडिंग पोजीशन का मेरा क्या मतलब है कि भाई थोड़ा ऊपर होके बहुत लोगों को आदत होती है ना बैठने की, वो वाली चीज़ इसमें आपको नहीं मिलेगी। बाकी आई आर वी एम भाई मैनुअल है, कैबिन लाइट इसमें आपको हेलोजन ही मिलेगी, मिरर मिल जाएगा, इधर आपको टिकट होल्डर मिल जाएगा। तो भाई बताओ अंडर ट्वेल्व लाख ये कार आपको कैसी लगी कैसी नहीं? देखो मेरे अकॉर्डिंग तो भाई जिसकी फैमिली बहुत बड़ी है और वो ट्रैवल भी फ्रिक्वेंटली करते हैं उनके लिए तो बढ़िया है, चाहे आप पेट्रोल ले लो सीएनजी ले लो। सीएनजी के देखो थोड़े बहुत ड्रॉबैक्स तो रहती हैं, लाइन में लगना पड़ता है, पावर नहीं है, ये है वो है, बट अगर आप कमर्शियली यूज कर रहे हैं तो भाई CNG is the best option. और अगर आपकी ए टू बी मतलब कि ए पॉइंट से बी पॉइंट तक की रनिंग ज़्यादा है, ऑफिस वगैरह जाते हो, इलेक्ट्रिक आपको पता है इंफ्रा है नहीं आपकी सिटी में, तो आप एनी डे भाई मारुति सुजुकी की सीएनजी पे जा सकते हो। और इनकी ना सीएनजी भाई बेस्ट रहती हैं क्योंकि रिस्क वगैरह बहुत कम होता है, और ऊपर से मेन तो भाई परफॉर्मेंस, और उससे भी मेन भाई इजीली आप स्विच कर सकते हैं, ठीक है। और एक चीज़ मैं जो दिखानी भूल गया कि सीएनजी आप भरोगे कहाँ से, वो भी भाई बढ़िया चीज़ है, अंदर ही है भाई सीएनजी भरने का भी जुगाड़ है। ये नहीं जैसे पुरानी स्विफ्ट में इधर आता था वो वाला सीन नहीं है भाई, इधर से आप अपनी सीएनजी आई मीन अपनी कार की सीएनजी भी भर सकते हैं, जो कि बढ़िया चीज़ है। बाकी तो भाई कमेंट सेक्शन ओपन है, आप लोग ज़रूर बताओ आपको ये अर्टिगा कैसी लगी कैसी नहीं। मेरे अकॉर्डिंग तो बढ़िया है भाई। और हाँ एक और चीज़ यार मैं भूल गया ना, टायर साइज इसमें आपको मिलता है पंद्रह इंच का टायर है यार इसमें मेरे ख्याल से, हाँ one eighty five sixty five R fifteen tyre size मिलता है। और लोहे वगैरह भाई हमारे पंजाब हरियाणा में तो लोग बहुत डलवाते हैं टैक्सी वगैरह में भी, बट ठीक है। आई होप सो आपको वीडियो पसंद आई है। अगर आई है वीडियो को ना यहाँ से लाइक कर देना, चैनल को यहाँ से SUBSCRIBE कर देना। मैं आप सबको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, take care.